हेलो एवरीबड़ी इजीकॉन के यूट चैनल में फिर से एक बार आप सभी का बहुत बहुत भागत है दोस्तों लास्ट वीक हम लोगोंने एक फुली आटोमेटेड एक्वीटी बेस्ट ट्रेडिंग सिस्टम लांच किया थे इन पार्टनर्शिप इवेंश्ट्रा और उसका छे दिन का लाइव ट्रेडिंग में आपको अलड़ी दिखा चुका हूँ आज मैं आपको नेक्स त्री डेस का विंदर्स दे थर्स्डे और फ सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं यह सॉफ्ट्वेर सिर्फ और सिर्फ एलाइस ब्लू के साथ चलता है और आपको सॉफ्ट्वेर को मार्केट शुरू होने से पहले चलाना है दोस्तों इस सॉफ्ट्वेर को अगर आप 10-11 बजे चला रहे हो इसका कोई पॉइंट नहीं आ पर अपना स्टांडर्ड प्रोसीजर रहता है मैं आपको सबसे पहले अकाउंट बैलेंस दिखाता हूं त्यूज्डे को अपना प्रॉफिट हुआ था कुछ 15,000 अराउंड टाटा मोटर्स में बहुत अच्छा फॉल केच्च कि अपनने अपनने जब यह लाइव ट्रेडि किया रियल मार्केट कैपिटल मेलेंट सिलेक किया रिस्क डाला बारा पांसो कैपिटल डाला पच्छेसला आईडी पासवर डालके में स्टार्टल को पे क्लेक कर रहा हूं एंड यह इट गो तो तो यहां पे जॉब देख सकते हो 7th जुलाई को कुछ हो था कि 915 को 950 को 950 क का एक लॉंग ऑर्डर सॉफ्वेर ने पंच किया बट फॉर सम रीजन एलिस ब्लू ने वो ओर्डर को ब्लॉक कर रहा किते दोस्तों इंडेस इंडिया में मैं इस टेडिंग अलिस लो उसने इंट्राडे टेडिंग नहीं करने दे रहा था द्यू तो देड्रिस मैनेजमें करी कीज़ कि म은च करना देडिया drained रहा लंे करें देडिया एलिस ब्लॉक कर देडिठा बटतों इंड़ि़ आ झाल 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 तो यह देखो यह होते है 1457 और सारी पोजिशन कर दिये स्क्वेर और यहां पे कुछ 650 अराउंड लॉस हुआ था अपना अब यह 650 लॉस्ट वोड यह बीन अप्रॉफिट ऑफ चार्सो पांसर रुपे मार्केट वास नॉट सो वालटाइल तो यहां पे जो लॉस हुआ यहां अगर इंडैंडिया बैंक का ट्रेड आया होता तो यहां पे अपको इंडैंडिया बैंक जहां पे बाइयो था नाने प्र.ष्ट वस और यहां पर यहांपर बाइद यग्ठ वाटाइदा धिशा अगर अब 3ечно ऑटिर लॉट पई था इन तो हजार रुपे का स्क्वेर जार तो this loss would have been covered and would have resulted in a little bit of profit but care this profit or loss is very minimal जो भी होता तो भी profit बहुत चोटा हो तो लोस भी बहुत चोटा हुए बाकि अपने जो ट्रेड्स हो उसके comparison में कुछ भी नहीं है आगे बढ़ते हैं दोस्तों अपन 8th of July के live trading पे आपे मैं आपको 8th of July का सुबह का बैलन्स हो कर रहा हूँ 514 146 कुछ है बैलन्स क्यूंकि अपना कल छोटा सा एक लॉस हो था बुरोक्रेज टेक्स करके कुछ माइनस हो और 514 बैलन्स है VPS open कर रहा हूँ VPS में मैं software चला रहा हूँ सेम अपना स्टांडर्ड प्रोसीजर रियल मार्केट से लेकिया कैपिटल मेनेजमेंट रिस्क डाला बारह पांसो कैपिटल डाला पच्छेस लाग आईडी पासवड डाल के कर दिया स्टार्टल को पे क्लिक मिनिमाइस करके इसको मैं फास्ट फॉरवर्ड कर रहा हूँ ताकि वीडियो लंबा और बोरिंग ना होड़े अब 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 झाल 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 यह झाल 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 कर दो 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 झाल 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 तो दोस्तों 9th of July को अपना कुछ 2.1 के अराउंड लॉस हुआ है इस अलगों से विच आप्सुलुटली फाइन कंसिडरिंग अपने पिछले कुछ अपते में जो प्रोफिट्स वे उसके कंपेरिजिन में ये लॉस कुछ भी नहीं है लॉसे आर अल्सो पार्ट ऑफ दी गें ट्रेडिंग में हो रिस्क ले रहे हो तो लॉस अबिसली होता रहेगा बट इस लॉस इस वेरी लेस्स कंपेर तो दी अधर प्रोफिट्स अंड जो भी ये वीडियो देख रहा है स्टाथे जिलेने की सोच रहें मेक शूर यू अंडेस्टाइंड की मार्केट इस अगेम ऑफ रिस्क मैनेजमेंट तो लॉस अबिसली होंगे अपने प्रोफिट्स बस लॉसे से ज्यादा बढ़े होने चाहिए दाट इस हाव यू ग्रो यूर कैपिटल थू दी लॉंग रन मिलते है दोस्तों अगले झाल